Welcome to Shivansh Pharmacy, Your Pharmacy. आज की वीडियो में हम नीन ना आने पर जो टैबलेट दी जाती है, उनके बारे में जानेंगे, उनके यूज, उनके साइड इफेक्स, सारा कुछ जानेंगे. दोस्तों नीन ना आने के कई कारण हो सकते हैं, जैसे गलत टाइम पर गलत कार्य करना, देर रात तक मोबाइल फोन, कम्प्यूटर, टीवी स्क्रीन को देखते रहना, और चाय कॉफी बहुत मातरा में, लंबे समय तक पीते रहना, इससे भी नीन ना आने की बिमारी हो सकती है एक अच्छी नीन लेना हमारे स्वास्थे के लिए बहुत ही जरूरी होती है, नीन आने के लिए 5 सबसे अच्छी और बहतरीन टेबलेट्स को हम आप के लिए लेकर आए हैं, इन सभी टेबलेट्स को हम बारी बारी करके सभी टेबलेट के बारे में जानेंगे, कौन सी यह tablet का generic name है, market में Alperax 0.5 brand name से मिल जाएगी, इस tablet से 2-3 घंटे की बहतर अच्छी नींद आती है, इस tablet का use, नींद के लिए मानसिक तनाव, चिंता या थकान को कम करने के लिए किया जाता है, इन सभी tablet के side effect लगभग लगभग एक समान ही है, तो उनको हम last में देखेंगे, पह नींद वा मानसिक तनाव, ठकान के साथ साथ चिंता के कारण होने वाले high blood pressure को कम करने के लिए यूज करते हैं, नेक्स्ट टेबलेट है, फीनो, बरबिटोन टेबलेट, यह tablet का generic name है, इस tablet का brand name, गड़नल टेबलेट है, टेबलेट से 6-7 घंटे की अच्छी बहतरी नींद आती है, इस टेबलेट का भी यूज डॉक्टर नीद, ठकान, मानसिक तनाव, चिंता के कारण होने वाली blood pressure को कम करने के लिए यूज लेते हैं, हमारी जो नेक्स्ट टेबलेट है, एस टेबलेट का generic नाम है, इसका brand name, नेक्सिट और टेबलेट है, इस टेबलेट को खाने क दो से तीन मिनट बाद नीद आने लगती है, और दस घंटे तक नीद आती है, टेबलेट का यूज डॉक्टर, नीद के लिए वा मानसिक तनाव, चिंता थकान, डिप्रेशन, के साथ साथ ओप्रेशन या सरजरी करते समय इस टेबलेट को यूज लेते हैं, यह नीद की टेबलेट है, टेबलेट का यूज डॉक्टर, नीद, चिंता, मानसिक तनाव, डिप्रेशन, सरजरी या ओप्रेशन करते टाइम यूज करते हैं, अब जान लेते हैं, इन टेबलेट के क्या-क्या साइड इफेक्ट्स या दुश प्रभाव हो सकते हैं, साइड इफेक्स द समस्या भी हो सकती है इन टैबलेट से हाथ पेरों में जलन या कमपन की समस्या भी हो सकती है इन टैबलेट का यूज बिना डॉक्टर की सलाह से ना करें Do not use these tablets without doctor's advice बिना डॉक्टर की सलाह से यूज करने पर उनके घातक परिनाम देखने को मिल सकते है Thanks for watching this video इसी तरह दवाईयों से जुड़ी जानकारी के लिए हमारे चैनल को सबस्क्राइब करें वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक, कमेंट, दोस्तों के साथ शेयर करें